Hey guys, this Umar and welcome to Umar's technical class. So guys, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप बेहतरीन थंबनेल्स बना सकते हो अपने एंड्रॉयड फ़ोन से ही बहुत आसानी से। आपको सिर्फ इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना है। एंड गाइस, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड उस बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की वीडियो सबसे पहले देखने को मिल जाए। So let's start this video.
Like a Hellcat.
So ये सबसे पहले तो आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है पिक्सल लैब। तो पिक्सल लैब आपको प्ले स्टोर पर काफ़ी आसानी से मिल जाएगा। पिक्सल लैब से आप सिर्फ थंबनेल्स ही नहीं बल्कि और भी चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमें इसको ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। Then आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर न्यू टेक्स्ट लिखा हुआ है, then एक बैकग्राउंड है। तो यहाँ पर आपके सामने कई सारे बैकग्राउंड आ जाते हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत सारे बैकग्राउंड से आते हैं एंड बहुत सारे फीचर्स हैं। तो थ्री डी टेक्स्ट भी यहाँ पर अवेलेबल हैं जो कि काफ़ी बढ़िया लगते हैं देखने में। तो यहाँ पर ये टेक्स्ट है, then ये बैकग्राउंड है। तो अगर हमें ये बैकग्राउंड पसंद है तो अभी हमें एक फ़ोटो सेलेक्ट करना है। तो कोई भी फ़ोटो इंपोर्ट करने के लिए आपको इस प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। Then आपको फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे रिसेंट पर पहुँचेंगे। आपको गैलरी में जाकर अपनी फ़ोटो को ले लेना है। तो मैं यहाँ पर अपनी एक फ़ोटो ले लूँगा। तो मैंने इसका बैकग्राउंड इरेज कर रखा था, तो मैंने अपनी एक फ़ोटो यहाँ से ले ली। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इस तरीके की ये फ़ोटो है। तो एज you can see, तो यहाँ पर इसका मैंने बैकग्राउंड ऑलरेडी इरेज कर रखा है। पिक्सल लैब से मैंने इसका बैकग्राउंड इरेज नहीं किया है, एक दूसरे ऐप से किया है। अगर आपको बैकग्राउंड इरेज करना नहीं आता है तो उस पर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो स्क्रीन के ऊपर आ रही लिंक पर क्लिक करके आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये रही मेरी फ़ोटो। Then हमें इसका साइज़ सेलेक्ट कर लेना है, फ़ोटो का नहीं, इस पूरे background plus text plus photo सभी चीज़ों का। तो हमें यहाँ पर थ्री डॉट्स पर जाना है। Then यहाँ पर हमें इमेज साइज़ पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर हमें यूट्यूब Thumbnail पर क्लिक कर देना है, ओके कर देना है। तो आप देख सकते हैं ये यूट्यूब Thumbnail का साइज़ आ गया है twelve hundred eighty into seven hundred twenty. तो यहाँ पर मैं अपनी फ़ोटो पर क्लिक करके इसे इस तरह से एडजस्ट कर लूँगा। तो इस तरह से मैंने अपनी फ़ोटो को यहाँ पर एडजस्ट कर लिया। अगर आपको कोई और बैकग्राउंड इंपोर्ट करना है गैलरी से तो आप वो भी प्लस के आइकन पर जाकर इंपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम हमारा टेक्स्ट ले लेते हैं। तो यहाँ पर हमें कोई भी टेक्स्ट अगर सेलेक्ट करना है तो हमें इस पर डबल क्लिक कर देना है टेक्स्ट पर। तो लाइक यहाँ पर मैंने लिख दिया how to erase. तो यहाँ पर मैंने how to erase लिखा है। मैं पूरा लिखना चाह रहा हूँ how to erase background, but मैं आपको कुछ क्रिएटिव करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने how to erase लिख लिया है। तो इस तरीके से मैंने इसे बड़ा कर लिया।
देन ये हो गया हमारा how to erase बड़ा। तो यहाँ पर हमें हमें इसका फ़ॉन्ट सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ए का ऑप्शन है, तो हम ए के ऑप्शन पर जाएंगे। देन यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। तो यहाँ से तो मैं सबसे पहले इसका एक फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लूँगा अच्छा सा, जो भी मुझे प्रोफेशनल सा लगेगा, अच्छा सा लगेगा, वो फ़ॉन्ट मैं इसका सेलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पर मैं इसका ये भी फ़ॉन्ट सेलेक्ट करूँगा। तो ये फ़ॉन्ट काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इस तरीके से मैंने ये फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लिया, how to erase. तो अभी how to erase हमारा अभी सिर्फ लिखा हुआ है। तो अब हम इसका कलर सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से मैं इसका कलर सेलेक्ट कर लूँगा, लाइक मैंने यहाँ पर रेड कलर सेलेक्ट कर लिया है। देन मैं यहाँ पर टिक कर दूँगा। देन अब मैं यहाँ पर इसके बैकग्राउंड का कलर भी सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो यहाँ पर हमें जाना है सबसे पहले बैकग्राउंड पे, एनेबल कर देना है। तो यहाँ पर हमने बैकग्राउंड का कलर सेलेक्ट कर लिया है। ये रहे कलर्स, वाइट, ब्लैक, सारे कलर्स आपको यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो लाइक मैं यहाँ पर वाइट ब्लैक सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो अभी भी एक ब्लैक कलर आपको देखने में थोड़ा ग्रेइश लग रहा होगा, बट ये ग्रे है नहीं, एक्चुअली ये ब्लैक ही है। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ब्लैक ही है फुल। तो इस तरीके से हम इसे एडजस्ट कर लेंगे। देन कई सारी एडजस्टमेंट आप यहाँ से कर सकते हैं अपने बैकग्राउंड कलर से। तो ओके, हमने यहाँ पर अपना ये सिलेक्ट कर लिया है। देन हम इसका टेक्सचर भी लगा सकते हैं अपने गैलरी से सिलेक्ट करके। देन यहाँ पर हम इसे कर्व भी कर सकते हैं अपने टेक्स्ट को इस तरीके से। तो अगर आप चाहें तो आप कर सकते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। तो स्पेसिंग भी हम यहाँ से कर सकते हैं वर्ड्स की, कि कितनी स्पेस चाहिए आपको वर्ड्स के बीच में, बिल्कुल नज़दीक चाहिए या बहुत दूर दूर चाहिए। तो यहाँ पर मैं इसे भी कैंसिल कर देता हूँ। यहाँ पर अगर आपको शेडो वैडो कुछ चाहिए तो आप वो भी यहाँ से एनेबल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर टेक्स्ट अकेला ले लिया है कुछ इस तरीके से। देन मैं इसे इस पर क्लिक कर दूँगा। देन यहाँ पर मैं फिर से एक टेक्स्ट लूँगा। तो मैं हमें प्लस के आइकन पर क्लिक करना है नीचे वाले। देन हमें इसको बड़ा कर लेना है। अब मैं इस टेक्स्ट पर डबल क्लिक करूँगा, न्यू टेक्स्ट पर। देन यहाँ से इसे कट कर लूँगा। देन यहाँ पर लिख दूँगा बैकग्राउंड। इस तरीके से मैंने बैकग्राउंड लिख लिया है। तो आप देख सकते हैं ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है। देन अगर हमें इसे बड़ा करना है तो हम इसे बड़ा भी कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। अगर हमें इसका बैकग्राउंड रिमूव करना है, बैकग्राउंड कलर, तो हम इसका बैकग्राउंड कलर रिमूव भी कर सकते हैं। इस तरीके से हम इसे डिसेबल कर देंगे। तो ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा था इसका बैकग्राउंड कलर, इसलिए मैंने रिमूव कर दिया। यहाँ पे तो ये थोड़ा कम विजिबल हो रहा है इसके बैकग्राउंड कलर पे, तो हम इसके इसमें स्ट्रोक लगा देते हैं जिससे कि ये ज़्यादा विजिबल हो। तो स्ट्रोक का भी इसमें आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो स्ट्रोक एनेबल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो स्ट्रोक है वो भी यहाँ पर एनेबल हो चुका है। तो अब ये थोड़ा विजिबल हो रहा है। तो यहाँ पर मैंने बैकग्राउंड ले लिया। देन यहाँ पर हम इसे फ़ॉन्ट दे देते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे कोई भी एक अच्छा सा फ़ॉन्ट दे दूँगा। लाइक यहाँ पर मैंने ये वाला फ़ॉन्ट दिया। तो यहाँ पर मैं दूसरा फ़ॉन्ट दूंगा थोड़ा और अच्छा सा। तो ये फ़ॉन्ट थोड़ा और अच्छा सा लग रहा है यहाँ पर। तो मैं इसे थोड़ा छोटा कर लूँगा।
देन यहाँ पर मैं इसे भी बैकग्राउंड कलर दे दूँगा। तो यहाँ से मैंने इसका बैकग्राउंड कलर एनेबल कर दिया है। देन गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी सारे कलर ऑप्शंस हैं, ब्लैक, ग्रे, रेड, देन यहाँ पर वाइट, बहुत सारे कलर ऑप्शंस आपको इसमें मिल जाते हैं। मैं इसे टिक कर दूँगा। देन मैं इसका कलर सेलेक्ट कर लूँगा। तो कलर मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लूँगा। दिस इज़ येलो कलर मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है, तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। देन मैं यहाँ पर एक और टेक्स्ट ले लूँगा, न्यू टेक्स्ट पर दो क्लिक करूँगा। देन यहाँ पर इसे कट कर लूँगा। उसके बाद यहाँ पर टाइप कर दूँगा प्रॉपरली। तो यहाँ पर हमने प्रॉपरली टाइप कर लिया है, दिस इज़ प्रॉपरली. नाउ मैं इसका भी कलर वगैरह सब सिलेक्ट कर लूँगा। तो इस तरी-, उसी तरीके से हमें सब कुछ सिलेक्ट करना है और, और भी कई सारे ऑप्शंस आपको इसमें मिल जाते हैं। शेडो के लाइक यहाँ पर एम्बोज का ऑप्शन मिल जाता है, inner shadow, outer shadow, stroke का कई सारे ऑप्शंस आपको इसमें मिल जाते हैं। तो यहाँ पर भी मैं फटाफट से एक कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर लाइक कई सारे कलर्स हैं, तो मैं कोई भी कलर सेलेक्ट यहाँ से कर सकता हूँ। लाइक मैंने यहाँ पर ब्लैक कलर सेलेक्ट कर लिया, देन यहाँ पर मैंने इसे टिक कर लिया। अब मैं इसका टी बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लूँगा, इसे मैंने एनेबल कर दिया। कलर मैंने वाइट सेलेक्ट कर लिया। तो इस तरीके से हम कलर वगैरह भी सिलेक्ट कर सकते हैं। एंड अगर हमें इसे रोटेट करना है तो हम इसे यहाँ से रोटेट भी काफ़ी प्रॉपरली कर सकते हैं। अगर हमें इसे छोटा वोटा करना है तो हम यहाँ से कर सकते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पर मैंने इसे ले लिया। तो अब मैं इसका फटाफट से एक फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं ये भी फ़ॉन्ट पर जाऊँगा, देन यहाँ से इसका एक बढ़िया सा फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लूँगा। तो ये मैंने फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लिया इसका। देन यहाँ से मैं इसको बोल्ड भी कर सकता हूँ, देन इसको इटैलिक स्टाइल में भी लिख सकता हूँ, देन इसमें अंडरलाइन भी लगा सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसे कट करके इसे सिर्फ इटैलिक स्टाइल दे दूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से आप इसे कैंसिल भी कर सकते हैं। एंड देन यहाँ पर मैंने लगा दिया। तो अब आप देख सकते हैं हमारा जो Thumbnail है काफ़ी बढ़िया लग रहा है, बिल्कुल प्रोफेशनल स्टाइल बन चुका है। बैकग्राउंड बहुत शानदार लग रहा है हमारा। तो ये हमारी फ़ोटो थोड़ी सी राइट साइड में चली गई, वो हमने लेफ़्ट साइड में कर ली। सब कुछ काफ़ी बढ़िया लग रहा है, आप देख सकते हैं कितना क्रिएटिव लग रहा है एंड कितना बेहतरीन लग रहा है। तो यहाँ पर हम इसे एक्सपोर्ट कर लेते हैं फटाफट से। तो यहाँ पर एक्सपोर्ट इमेज का ऑप्शन है, तो हम यहाँ पर इसे सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देंगे। तो ये गैलरी में सेव हो चुकी है। तो मैं आपको गैलरी में जाकर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर ये फ़ोटो गैलरी में आ चुकी होगी। ओके गाइस, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो फ़ोटो है गैलरी में आ गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया तरीके से हमारी जो Thumbnail है वो बहुत बढ़िया लग रहा है। एंड यहाँ पर लिखा हुआ है how to erase background properly. बहुत सारे फॉन्ट्स, बहुत सारे कलर्स आपको इसमें मिल जाते हैं, बहुत सारे फीचर्स भी आपको इसमें अवेलेबल हैं।
सो गाइस, ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के वीडियो सबसे पहले देखने को मिल जाए। एंड गाइस, कैसी लगी आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, कैसा लगा आपको ये Thumbnail का easy method. And guys, subscribe नहीं किया तो फटाफट से प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मैं आपको डेली वीडियोज़ लेकर आता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं 4 days ago, 3 days ago, 2 days ago, 1 day ago, 4 hours ago, then ये वीडियो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। हर दिन मैंने यहाँ पर वीडियो आपको प्रोवाइड की है। तो ये मैंने एक 365 डेज़ डेली वीडियोस चैलेंज लिया है, जो कि मैं अभी बखूबी निभा रहा हूँ। अभी मैंने एक भी वीडियो मिस नहीं की है। तो इस वीडियो से मैंने अपना 365 डेज़ चैलेंज शुरू किया है। उम्मीद है मैं इसे पूरा कर पाऊँगा अगले 365 दिन तक आपकी दुआओं से। तो ऐसे ही हमारे चैनल को सपोर्ट दीजिए, तब मुझे और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। See you in another video.